जब तक धागे में बाल ना आए तब तक हम रोगों को धागे को खीचना नहीं है थ्रेडिंग आप किस तरीके से करते हो यह डिपेंड़े आपके प्रैक्टिस पे पहले आपको थ्रेड पकड़ना बहुत ज़रूरी है आप देख सकते हो इस तरफ से थ्रेडिंग हो चुकी है नीचे की तरफ से और इस तरफ से बाकी है तो यह जो लाइन है आप देख सकते हो प्रॉपर स्टेट लाइन नज़र आ रही है अब इसके बाद उपर से स्टार्ट करेंगे हम लोग क्लाइन को पुंचना जरूरी है पॉइंट चाहिए या नहीं क्लाइन को पुंचना जरूरी है सेंटर के बाल निकालने से पहले जैसे यह मेरे क्लाइन इनके सेंटर के अंदर भी बाल है तो क्लाइन से हमको पहले पुंचना है कि सेंटर के बाल इनको चाहिए या नहीं चाहिए उसके फॉप